दोस्तो मैं आज आपके लिए लाया हूँ गवर्मेंट जोब की नोटिफिकेशन जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस सेक्टर में गवर्मेंट जोब निकली है आप कैसे अप्लाई कर सके उसकी कितनी फीस रहेगी तो चलिए मेरे साथ बने रहेए मेरा नाम है आशु महता अगर आप नहीं है तो प्लीज सस्क्राइब कर दें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे इसमें से लेकर के पोस्ट ग्रेजुएशन तक पोस्ट है निकली थी उसकी मैंने एक वीडियो बना रहे है अगर आपने नहीं देख तो आप देख लीजी ठीक है अभी हम चलते हैं उस नोटिफिकेशन पर जो की निकली हुई है तो दोस्तों हम हैं पंजाब पब्लिक सर्विस कमिशन की वेब साइट पे पीपी एस सी जिसे बोलते हैं यहां पे पंजाब में पोस्टे निकली हुई है आपको मैं अभी दखा रहा हूं यह देखिए जैसे ही ओनलाइन रेस्टेशन पर आप क्लिक करते हैं अप्लाइफ और पोस्ट ठीक है तो आपको एक अड़ोटाइमेंट दिखाई देता है जो की अड़ोटाइमेंट नंबर है टू जीरो वन नाइन वन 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 सोरी वन टू की पोस्ट है इसके लिए क्या-कै क्या क्वालिफेकशन रहती है आपको बता हूँ अगर कई ऐसे Candidate है जो की बोलते हैं कि हमें तो यह वाली apply नहिं करनी तो प्लीस उनको शेर कीजिए जिनको यह apply करनी है कई बार उनको पता नहीं चल पाता तो ऐसा Candidate रह जाता है जो की apply करना चाहता था बट उसे पता ही नहीं चला ठीक है चोबिस पाँच दो हजार उनीस इसकी last rate रहेगी मैं आपको पहले ही बता दूँ जैसे apply पर क्लिक करोगे आपको advertisement सामने आ जाएगी तो main main जो आपकी चीज़ें रहेगी पहले मैं वो discuss करूँगा उसके बाद अगर बात करें इसकी फीज की तो 31.5.2019 इसकी bank hours के बीच बीच में आप फीज सब्मिट करवा सकते हो और कोई भी hard copy या कुछ है सब्मेटीरियल सेल्फ अटेश्टिड वगारा कुछ भी नहीं भीजना department को इसका जो रहेगा पेपर का style और कैसे जो है ना इसका selection होगा process अभी हम चलते आगे यह देखिए इसके यहां पे general information हम देख लेते हैं यह देखिए पब्लिक सर्विस कमिशन जो इसकी डिटेल अड़टाइमेंट है यह देखिए कि सिश्टर टीशन इन दा डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेर गोवर्मेंट ऑफ पंजाब ठीक है जी बात करें इसकी ग्रूप B की पोस्टे हैं सर्विस रूल वही रहेंगे 2018 वाले ठीक है और आप अप्लाई कर सकते हैं 24 तारीक तक लास्ट डेट है आपकी अभी हम बात कर लेते हैं इसकी पोस्टों पे कैटेगरी वाइस 71 कैटेगरी कोड है जो उसमें जनरल की 40 पोस्ट है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा तो टोटल हमारी पोस्टे जो होता हो जाती है ना 82 पोस्टे है ठीक है पेस्केल के अगर बात कर लेते हैं आप देख सकते हैं लिए तो आप देख सकते हैं पेस्केल जो इसका है दस हजार तीनसों से लेकर के चौनतिस आट सो तक है प्लस अड़तालीस और पे ग्रेड़ पी है ठीक है तो next हम देख लेते हैं इसकी essential qualification क्या क्या रहेगी आपको apply करने के लिए आपके पास bachelor of science होनी चाहिए नर्सिंग के अंदर और recognized university से होनी चाहिए should be registered with the Punjab Nursing Registration Council registered होना चाहिए पंजाब नर्सिंग काउंसिल से पंजाबी of metric or its equivalent standard is essential few exceptions देखे क्या है कि दस्वी तकागो पंजाबी जो है ना कंबल सरी है इसमें रहेगी और age की अगर बात की जाए तो 11 2019 से 37 यर ठीक है अठारा से 37 यर तक आपकी जो है ना चलेगी अगर हम selection process की अगर बात करें तो आपका जो है ना return test होगा और यह देखे और अभी आपकी slaves की बात कर लेते हैं क्या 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 आपका slaves आएगा ठीक है अभी हम चलते हैं direct slaves पर यह देखे मैंने पहले से ही open करके रखा हुआ है तो यह आपका slaves रहेगा यह लगबग 50 पेजों का है अलग लग के लिए अलग लग रहेगा slaves for the post or the sister tuition यह देखिए जिस भी stream में आपने कर रखी होगी उस stream के लिए से यह देखिए बायो कमिस्ट्री और यह सब चीज़े हैं तो आप description से link लेकर के यहां से यह slaves सारा download कर लीजिए ठीक है यह सारा मैंने आपको दिखा दिया 52 पेजों का अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा इस website पर आना पड़ेगा इस website पर क्या अप्लाई कर सकते हैं apply online में जैसी जाएंगे यहां पर देखिए apply online का option आगया आपका post applied for दोस्तों अगर आप देख रहे हैं अगर आपने फिल नहीं करनी तो किसी अपने दोस्त को WhatsApp पर शेयर कर दीजिए ताकि उसको अप्डेट मिल जाए वह apply कर सके तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू थैंक्सर वाचिंग